नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त MKS माही सैनी। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये वीडियो बहुत दिनों बाद बन रहा है क्योंकि अपने चैनल पर रेगुलर अपडेट नहीं थी Rajasthan Ayush Counselling से संबंधित। लेकिन आज गुड न्यूज़ है आपके लिए कि जो Rajasthan Ayush Counselling के 1st round का रिजल्ट है वो अलो-, allotment list आ चुकी है। तो यहाँ से बच्चों के डाउट क्वेरी स्टार्ट होते हैं, तो उन्हीं डाउटों को दूर करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो सबसे पहले कि जो बच्चों के डाउट होते हैं कि भाई रिपोर्टिंग कहाँ पे करवानी है, तो रिपोर्टिंग कहाँ पे करवानी है इसका आंसर आपके अलॉटमेंट लेटर पे है कि रिपोर्टिंग कहाँ पे करवानी है। क्लियर। दूसरा कि डीडी किस नाम से बनवानी है, तो इसके लिए आप देख सकते हो कि दूसरा क्वेश्चन डीडी किस नाम से बनवानी है और कितने अमाउंट की बनानी है। और तीसरा क्वेश्चन आता है कि जो हमने पच्चीस हज़ार जमा कराए थे वो अपन को रिफंड हो जाएंगे या फीस में से कट जाएंगे। तो ये बड़ा क्वेश्चन है, तो देखते हैं। तो सारे क्वेश्चनों के आपका जवाब मैं दूंगा। अगर कोई आपका क्वेश्चन मिस हो जाता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपको आंसर करूंगा इसका। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात है, college wise bank detail for preparation for DD and UG course. जैसे किसी को ट्रिपल एम मिली है तो किस नाम से बनानी है, principal triple M government college Udaipur. कितने अमाउंट की बनानी है, सात हज़ार तीन सौ नौ रुपये की ये डीडी बनानी है। ठीक है, यहाँ पे देखो किसी को जोधपुर मिली है यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ आयुर्वेदा, किसके नाम से बनानी है, registrar doctor S R Rajasthan Ayurveda university Jodhpur. और पेएबल, ये जरूर ध्यान रखना कि ये पेएबल कहाँ पे है। तो जब फॉर्म भरते समय तो आप इसको ये ध्यान रखना कि उदयपुर, जोधपुर, पिलानी, उदयपुर, रेनवाल, जयपुर, श्रीगंगानगर, सरदार शहर, ये आपको उसमें जब डीडी बनवाते हो तो इसमें पूछा जाता है कि ये कहाँ पे, इसमें एक आ जाता है इंग्लिश में लिखा होता है पेएबल एट, तो वहाँ पे यही चीज़ लिखनी है। तो किसी को जैसे उदयपुर मिली है तो सात हज़ार तीन सौ नौ की बनानी है, और जिसको जोधपुर मिली है उसको पैंसठ हज़ार की। तो अब कहने का मतलब ये है जो आपने काउंसलिंग फीस में पच्चीस हज़ार जो जमा कराए हैं वो फीस में से पहले ही इन्होंने काट लिया, आपको दोबारा से रिफंड नहीं होगा पच्चीस हज़ार रुपये, आपकी फीस में भरपाई हो गई। जैसे कि देखो जोधपुर की कितनी फीस थी, नब्बे हज़ार, लेकिन डीडी कितने की बनवा रहे हैं, पैंसठ हज़ार की, क्योंकि पच्चीस हज़ार आपने पहले भर चुके हो, तो पैंसठ प्लस पच्चीस कितने हो गए, नब्बे। इसी तरीके से किसी बच्चे को प्राइवेट कॉलेज मिली है, जैसे पिलानी मिली है तो इस नाम से बनानी है शेखावट आयुर्वेद महाविद्यालय। ठीक है, कला आश्रम मिली है तो कला आश्रम आयुर्वेद मेडिकल हॉस्पिटल इस नाम से बनानी है। कितने की बनानी है, एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये की, क्योंकि पच्चीस हज़ार हज़ार आपने पहले जमा करा दी तो वो फीस में इन्होंने पहले से भर लिया, आपको दोबारा से रिफंड नहीं होगा पच्चीस हज़ार रुपये इन्होंने फीस में से काट लिए। तो जो पहले दो लाख की डीडी बनानी थी अब वो ओनली एक लाख पचहत्तर हज़ार की डीडी बनानी है, क्योंकि पच्चीस हज़ार आपने पहले जमा करा रखे हैं। ठीक है, तो पच्चीस हज़ार इन्होंने काट के आपको डीडी बनवानी है। क्लियर। तो ये देखो पंजाब आयुर्वेदिक श्री भंवरलाल, तो ये सबके नाम दिए हुए हैं, किस नाम से आपको डीडी बनानी है, ये पीडीएफ साइट पे मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर सकते हो। जहां से प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डाउनलोड करोगे, अलॉटमेंट की डाउनलोड करोगे, वहीं पे ये है college wise bank detail for preparation DD for UG course, ये आपको मिल जाएगी। ये मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। क्लियर है। तो ये सारी चीज़ें देखो, जितनी भी कॉलेज हैं, यूनानी की है, होम्योपैथी की, जो कॉलेज आपको मिली है उस, उस कॉलेज का नाम इस लिस्ट में है, उसके हिसाब से आपको डीडी बनानी है। जैसे किसी के एक लाख पाँच की, किसी के एक लाख पचहत्तर, किसी के दो लाख पैंसठ की। जैसे कि Shri Ganganagar college of Ayurveda science Tati university कितनी बनानी है, दो लाख पैंसठ हज़ार की, क्योंकि इसकी फीस कितनी है, दो लाख नब्बे हज़ार रुपये इसकी फीस है। तो पच्चीस हज़ार आपने पहले जमा करा दिए थे, क्योंकि काउंसलिंग फीस कितने चॉइस फिलिंग करने से पहले पच्चीस हज़ार आपने जमा कराए थे ना, वो फीस में इन्होंने भर लिए। पहले ही लिख दिया कि आपके जो पच्चीस हज़ार आपने जमा कराए थे वो फीस में भर लिए गए। तो जिन बच्चों को दो लाख की डीडी बनानी थी उसकी जगह एक लाख पचहत्तर हज़ार की, जिनको नब्बे हज़ार की डीडी बनवानी थी उसको पैंसठ हज़ार की, क्योंकि पच्चीस हज़ार कम करके डीडी बनानी है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अमाउंट, साम, सामने लिखना है, सामने लिखा हुआ अमाउंट की इतने अमाउंट की आपको डीडी बनानी है। इन्होंने पच्चीस हज़ार काट के पहले ही लिखा हुआ है। तो क्लियर हो गया। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है। अब है जो अपनी है अलॉटमेंट लिस्ट, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, देख लेना एक बार। देखो यहाँ पे देखो, office of chairman counselling board, provisional seat allocation list round one, state quota, ठीक है। तो एडमिशन दो हज़ार इक्कीस बाईस, तो यहाँ पे देखो कंबाइंड मेरिट लिस्ट पाँच नंबर, एक दो तीन चार ने कोई चॉइस फिलिंग नहीं की, उनके क्या, क्या पता उनको एमबीबीएस मिल गया हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लिस्ट देख सकते हो। आप अपग्रेडेशन के लिए भी जा सकते हो, तो ये लिस्ट भी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप ज्वाइन हो जाना, ठीक है। कोई भी कमेंट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में डालना, आप इसको डाउनलोड करो, अपना अलॉटमेंट डाउनलोड कर लो, ठीक है। और कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी कमेंट बॉक्स में बताना, मैं धीरे धीरे वीडियो बना रहा हूँ। कल संडे है, संडे के दिन आपके सारे क्वेश्चन क्वेरी का मैं आंसर दे दूंगा, ठीक है। और कितने क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और सिंपल सी बात है कि उसमें लिखा हुआ है पहले से ही, जो अलॉटमेंट लेटर उसमें लिखा हुआ है सब कुछ कि क्या क्या आपको करवाना है, कौन कौन से फोटोकॉपी सेट लेके जानी है, पचास रुपये का नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर भी साथ में लेके आना। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। तो काफ़ी इस बार क्या था, देखो लास्ट ईयर क्या था, एक सौ उनतालीस स्टेट मेरिट में एक सौ उनतालीस तक ही मिला था, लेकिन इस बार दो सौ छिहत्तर तक मिला है, मतलब बहुत अंतर आ गया, दोगुना अंतर आ गया। इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि शायद जो नेशनल मेडिसिन कमीशन बिल आया है ना, उसमें प्राइवेट कॉलेजों में एम बी बी एस सीटें अगले साल से लागू हो रही हैं सरकारी पैसों पे, तो शायद इस वजह से बच्चे कम ले रहे हो आयुर्वेदा को, इसलिए थोड़ा कट ऑफ डाउन हो गया। तो ये अच्छी बात है बच्चों के लिए, आयुर्वेद का ऑप्शन आ रहा है आपके सामने। तो I hope दोनों पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल मिल जाएगी। कोई भी कमेंट हो, कोई भी क्वेरी तो आप डाल सकते हो। तो डीडी किस नाम से बनवानी है और कितने की बनवानी है मैंने ये क्लियर कर दिया, ठीक है। पच्चीस हज़ार उन्होंने पहले से काट लिया, तो पच्चीस हज़ार काटने के बाद में जो अमाउंट लिखा हुआ वो उसके सामने लिखा हुआ और किस नाम से बनवानी है वो आपको बता दिया गया है। तो धन्यवाद, थैंक यू.